हेलो ट्रेडर्स इन्वेस्टर, आप सभी का स्वागत है vivek mishra trading में। ट्रेडर्स, हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं jk paper limited है। तो कंपनी के Quarter 4 के नतीजे आ चुके हैं और डिविडेंड भी अनाउंसमेंट आज कर दिया है कंपनी ने। तो अभी हम लोग इसी के ऊपर बात करेंगे, संपूर्ण फाइनेंशियल कंडीशन को डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में, क्योंकि शेयर का ऑलरेडी हम लोगों ने बाकी तो इसकी कंपनियां मतलब जेके के और दूसरे ग्रुप हमने डिस्कस कर रखे हैं, पर जेके पेपर के ऊपर अभी तक हमारी ये पहली वीडियो होने वाली है। तो चलिए हम लोग इसी को आज इस वीडियो में समझने वाले हैं कि कैसी है फाइनेंशियल कंडीशन, पूरा फुल रूप से समझेंगे इसको। जो चैनल पे नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करने, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। देखिए ट्रेडर्स, जो कंपनी है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है, मैं इसके ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ वीडियो बनाने से पहले। तो अभी कैसा है सब कुछ जानते हैं। देखिए jk paper limited है 156 रुपीज़ 60 पैसे के आसपास trade कर रही है। अब जो अगले नंबर आने हैं वो अगस्त 3 को, तो अभी काफ़ी ज़्यादा महीने पड़े हैं। प्रोसेस इंडस्ट्री आ जाती है, पल्प एंड पेपर बनाती है। EPS जो है 11.35 है, मार्केट कैपिटल 25 बिलियन की है, तो नॉर्मल सी मार्केट कैपिटल है। अच्छा खासा डिविडेंड का परसेंट भी है, मतलब डिविडेंड पे आउट भी अच्छा है। Div yield जो अभी हाल फिलहाल का है वो 2.64% का दिया है कंपनी ने। प्राइस अर्निंग रेशियो पे बात करें तो 13.35 का है। बाकी इसके देखिए न्यूज़ पे बात कर लेते हैं जिसके अंदर डिविडेंड और Quarter 4 के नतीजे बताए गए हैं। तो देखिए डिविडेंड का जो इन्होंने बताया है वो अभी 4 रुपये का रिकमेंड किया है पर इक्विटी शेयर। अब देखिए मैं यहीं पे क्लियर कर देता हूँ, जिन लोगों ने अभी तक बाई कर रखा है, जिन्होंने मतलब अभी जेके पेपर में होल्डिंग बना के चल रहे हैं और जो इसको अभी तक होल्ड करके रखे हैं और जब तक एक्सपायरी डेट रिकॉर्ड डेट आ नहीं जाता है तब तक होल्ड करके रखते हैं, तो उनको डिविडेंड मिलेगा। ये चीज़ अब क्लियर हो गई है। तो अब हम लोग इसके क्वार्टरली रिजल्ट डिस्कस करते हैं। पहले इसका थोड़ा सा फाइनेंशियल्स को समझने के बाद। तो मार्केट कैपिटल 2649 करोड़ की इंडियन रुपीस में आ जाती है। बुक वैल्यू काफ़ी अच्छी है 149 रुपीस, तो अपने बुक वैल्यू से ज़्यादा ऊपर नहीं है, तो आपको एक सही प्राइस रेंज में ये शेयर मिल जाता है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 106% की ग्रोथ हुई है, जो कि एक बहुत शानदार ग्रोथ है। ऑल टाइम हाई 149 रुपीज जा चुका है। प्रमोटर्स की होल्डिंग भी अच्छी खासी है। रिटर्न ऑन एसेट भी अच्छा है। फेस वैल्यू 10 है, तो अभी तक एक बार भी स्प्लिट नहीं हुई है। डिविडेंड भी हाल फिलहाल में 4 रुपए का दे रही है पर इक्विटी शेयर। बाकी इसके ROE की बात करें तो 9.36% अभी तक 9.73% रहा है, तो नॉर्मल सा रहा है, इतना कुछ खास नहीं रहा है। बट जिस हिसाब से कंपनी परफॉर्म कर रही है वो काफ़ी सराहनीय है। ये देखिए 85 से लेके 186 तक की इसकी मूवमेंट हो चुकी है ऑलरेडी। प्रो कॉन्स पे बात करें तो बुक वैल्यू के आसपास है, सही प्राइस पे मिल जाता है। और बाकी वो डिविडेंड की बात जो मैं आपको बता रहा था, हेल्थी डिविडेंड पे आउट इसका है।
19.28% का। बाकी 5 ईयर का कॉन्स में आ जाता है कि सेल इतनी बेहतर नहीं रही है, सेल ग्रोथ 2.45% ही रही है, बट स्टिल कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है अपनी फील्ड में। चलिए मैं आपको इसके थोड़े और चीज़ें समझाता हूँ विस्तार से। जैसे नेट प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर का बात करें तो इसमें देखिए सबसे अच्छा प्रॉफिट हुआ है इसके पीर कंपैरिजन में। पेपर में ये सारी कंपनियां आती हैं, इसमें इसका काफ़ी अच्छा खासा है नंबर। तो इस हिसाब से इसका देखिए सेल ग्रोथ जो सेल लेटेस्ट क्वार्टर भी थी वो भी अच्छी खासी आई है। इन सभी में जितनी भी कंपनियां हैं सबसे अच्छी इसी की है। प्रॉफिट YNY का करें तो उसमें भी 46% का है। इन सभी में किसी का भी इतना बेहतर नहीं है, जो इसके ऊपर है उसकी भी। तो इस तरीके से देखा जाए तो जेके टायर का जो बिजनेस है वो काफ़ी स्मूथली और परफेक्टली रन कर रहा है। आप इसको देखेंगे कंपनी एक बार भी लॉस में नहीं गई। जून में आपको पता है क्यों इसके नंबर इतने कम आए, क्योंकि संपूर्ण लॉकडाउन था India में, उसकी वजह से सारी फैक्ट्री मशीन सब बंद थी, उसकी वजह से प्रॉफिट इतना अच्छा नहीं था। फिर भी इन्होंने सेल तो इसकी ठीक ठाक रही ही है और अभी भी इसके सेल के नंबर पहले से बढ़ते ही जा रहे हैं और लगातार इसका जो ये प्रॉफिट ग्रोथ है ये भी शानदार तरीके से ऑपरेटिंग से भी अच्छा खासा प्रॉफिट आया और नेट प्रॉफिट भी 136 करोड़ का हुआ है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं। देखिए प्रॉफिट लॉस बुक पे नज़र डालें तो वहाँ पे नंबर पिछले बार से थोड़े इस बार के नासाज रहे हैं, क्योंकि जून का जो लॉकडाउन था उसी का भी इस क्वार्टर में ऐड हुआ है, तो इसकी वजह से इसके नंबर लास्ट ईयर से इतने अच्छे नहीं रहे। पर मुझे पता है जिस तरीके से कंपनी रिकवर कर रही है वो बहुत शानदार है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करूँ ट्रेस तो बहुत शानदार नंबर है, आप देख सकते हैं लास्ट 3 ईयर का 17% 17%, बट लास्ट ईयर का जो है वो 10% रहा है। वो लॉकडाउन सिंपल सा वही रीज़न है और कोई इतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टॉक प्राइस CAGR की बात करें तो वो भी लास्ट ईयर का मतलब 1 ईयर का जो है 78% का अभी हाल फिलहाल में दिखा रहा है। चलिए इसकी बैलेंस शीट पे नज़र डाल लेते हैं थोड़ा। तो रिजर्व्स तो कंपनी के पास अच्छे खासे हैं, पहले से ग्रोथ हुई है, पर ये भी चीज़ बढ़ा है पहले से, बोरोइंग्स भी, तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। पर जिस हिसाब से कंपनी के प्रॉफिट बढ़ रहे हैं और बाकी चीज़ें ग्रोथ हो रही हैं, कंपनी इन्वेस्टमेंट अच्छा कर रखी है, तो ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी बात है, पहले से काफ़ी अच्छा ग्रोथ है। आगे मैं आपके इसके shareholding pattern पे बात कर लें तो पब्लिक की होल्डिंग है और प्रमोटर की होल्डिंग है और थोड़ा सा FIS की होल्डिंग है। तो ओवरऑल shareholding pattern में देखिए गवर्नमेंट की पहले से एक 0.01% 2019 मार्च 2019 तक रही है, उसके बाद से नहीं है। फिर भी ठीक है इसकी shareholding pattern, पर और अच्छा होता प्रमोटर्स की होल्डिंग और बढ़े, जैसे ग्रोथ हो रही है इसमें तो और अच्छा रहेगा। ओवरऑल कंडीशन इसकी फाइनेंशियली काफ़ी अच्छी दिख रही है, काफ़ी अच्छा मेंटेन करके रखी है कंपनी को। चलिए अब चार्ट पे डिस्कस कर लेते हैं। तो चार्ट पे बात करें ट्रेडर्स तो फ्रेश कॉल के लिए सबसे पहले जो आपको अगर फ्रेश एंट्री लेना है तो वो 140 रुपीज़ के अराउंड आप इसको बाई कर सकते हैं। बाकी इसका टारगेट जो है वो काफ़ी शानदार यहाँ से नज़र भी आ रहा है और जिस हिसाब से कंपनी के नंबर आए हैं उस तरीके से तो हम लोग 200 तक का टारगेट की उम्मीद कर सकते हैं इस क्वार्टर के एंड होते होते कि 200 तक का परफॉर्म कर जाएगी। क्योंकि देखिए कंपनी डिविडेंड भी पे करती है तो इसलिए जो इसकी मूवमेंट है, ग्रोथ मूवमेंट है, वो काफ़ी स्लो है। तो 200 काफ़ी बड़ा टारगेट इसके लिए हो सकता है, पर जिस हिसाब से नंबर आए हैं तो हम इसकी उम्मीद कर सकते हैं। बाकी आपको फ्रेश कॉल जो लेनी है 140 के अराउंड आप बाई करेंगे। जो अच्छा सपोर्ट मिल रहा है वो 125 रुपीज़ के पास मिल रहा है और 134 भी एक सपोर्ट के रूप में रिस्पेक्ट अगर इसको देता है तो आपको 140 वाली जो एंट्री है वो काफ़ी सही मिल जाती है। अभी देखिए डिविडेंड के नंबर मतलब आज डिविडेंड का अनाउंस भी कर दिया है, तो वन रेजिस्टेंस को भी अगर ये सपोर्ट देता है तो जो अब ट्रेडिंग व्यू से एंट्री लेना चाहते हैं वो इसको 150 से लेके 155 में बाय कर सकते हैं और फिर जो टारगेट है 170 का लेके चल सकते हैं। ओवरऑल यही था अपडेट। long term का लिए जो होल्ड करके चलते हैं वो 200 का यहाँ से देख सकते हैं टारगेट के लिए, और उनकी लिए एंट्री लेवल जो है वो जितना ज़्यादा डिप में मतलब 135 से लेके 125 के बीच में मिलता है तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छा रहेगा। फ्रेश एंट्री के लिए 140 भी एक अच्छा प्राइस दिख रहा है। ओवरऑल यही था update. Thanks for watching this video. मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को कर दें लाइक।